Welcome friends, आज हम आपके लिए प्रैक्टिस सेट थ्री लेकर आए हैं जो economics of JKSSB finance account assistant के रिलेटेड रहेगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, the slope of indifference curve is equal to, जल्दी से आंसर करें, the slope of indifference curve is equal to marginal rate of substitution. Okay, तो question number two, if the price elasticity is between zero and one the demand is, अगर प्राइस इलास्टिसिटी ज़ीरो और वन के बीच में है तो डिमांड क्या होगी? Demand is inelastic. Okay, तो ये चार्ट मैं आपको बता देता हूँ, क्वेश्चन पूछा जा सकता है इससे, लेकिन इससे पहले मैं आपको बता दूँ प्राइस इलास्टिसिटी क्या होती है। प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड कहते हैं कि change in the quantity demanded और purchase of product in relation to price change, यानी प्राइस चेंज होता है किसी भी प्रोडक्ट का तो उसमें उस पर डिमांड का क्या असर रहता है। <clears throat> Sorry, demand उस पर, डिमांड पे उसका क्या असर रहता है, किस परसेंटेज में चेंज होती है, डिमांड बढ़ती है या कम होती है, इलास्टिक होती है या इनइलास्टिक होती है डिमांड। तो इलास्टिक हो गया यानी चेंज होती है और इनइलास्टिक में चेंज नहीं होती। ओके, तो <clears throat> ये आप देख सकते हैं एक्सप्रेशन इसकी। तो आइए आपको ये बताते हैं, एग्जाम में क्वेश्चन यहाँ से पूछा जा सकता है, types of price elasticity of demand. Okay, so यहाँ पर परफेक्टली इलास्टिक डिमांड, तो आपको बता दूं पहले दो डिमांडें आपने याद रखनी, परफेक्ट इलास्टिक एंड इनइलास्टिक। ठीक है, फिर उसको परफेक्टली इलास्टिक और परफेक्टली इनइलास्टिक भी हो सकता है एंड then unitary. तो इस तरह पांच टाइप इसकी बनती है। परफेक्टली इलास्टिक डिमांड किसको कहते हैं? जो यानी ई हम डिनोट करते हैं प्राइस इलास्टिसिटी डिमांड से, तो E is equal to infinite, यानी थोड़ा सा प्राइस अब चेंज हुआ तो डिमांड में बहुत ज़्यादा चेंज आ जाएगा, इन्फिनाइट चेंज आ जाएगा। ठीक है, ओके। इलास्टिक डिमांड किसको कहते हैं? E is greater than one, E is greater than one, एक से ज़्यादा, यानी जितना प्राइस बढ़ेगा उससे ज़्यादा ही डिमांड इंक्रीज होगी। ठीक है, चेंज आएगा, जिस रेट पे प्राइस में चेंज आएगा उस रेट से ज़्यादा डिमांड में चेंज आएगा, जिसको इलास्टिक डिमांड कहते हैं। ओके, परफेक्टली इन इलास्टिक डिमांड किसको कहते हैं? E is equal to zero, यानी प्राइस बढ़ा है लेकिन डिमांड पे ज़ीरो, कोई इफेक्ट नहीं, डिमांड बिल्कुल चेंज नहीं होगी, उसको परफेक्टली इन इलास्टिक डिमांड कहते हैं। जैसे कि साल्ट आ गया, कॉमन इंफीरियर गुड्स आ गए, साल्ट है, नमक, नमक का प्राइस अब बढ़ाओ कटाओ कोई मसला नहीं है, इसमें डिमांड में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, उतना ही यूज़ करेंगे। इन इलास्टिक डिमांड किसको कहते हैं? ठीक है, परफेक्टली इलास्टिक हो गया जिसमें बिल्कुल असर नहीं पड़ता डिमांड पे, प्राइस आप बढ़ाओ जितना भी, ओके। लेकिन इनइलास्टिक क्या होता है, लेस देन वन, असर पड़ सकता है लेकिन एक से कम, यानी एक से कम का मतलब है जितना प्राइस बढ़ाओगे उससे कम ही डिमांड में चेंज आ सकता है। और यूनिटरी डिमांड किसको कहते हैं, E is equal to one, one means constant. Unitary demand होती है कि प्राइस जितना आप बढ़ाओगे उतना ही, बिल्कुल बराबर उतना ही चेंज डिमांड में आएगा, इसको यूनिटरी कहते हैं। I hope you got this. Okay, so question number three का आंसर करें जल्दी से। ये पिछली बार मैंने लास्ट वीडियो में आपको समझाया था, लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन से क्वेश्चन है, explain three stages of production. ठीक है, थर्ड स्टेज ऑफ प्रोडक्शन में क्या होता है, आपको मैंने कहा था ग्राफ याद रखना माइंड में, ये वाला ग्राफ ये आपको याद रखना है, first stage, second stage, third stage. Okay, तो जल्दी से आंसर करें, तो ग्राफ आपके माइंड में आ गया। तो इसका राइट आंसर है आपका TP falls and MP is negative. Okay, आपको नहीं समझ आया तो आपको यहाँ से बता दूँ, टोटल प्रोडक्ट जो है थर्ड स्टेज की बात कर रहा हूँ, थर्ड स्टेज की, तो थर्ड स्टेज ये है, यहाँ पर थर्ड स्टेज, यहाँ पर टीपी क्या कर रहा है, टीपी फॉल कर रहा है। ओके, एमपी की बात करूँ, एमपी है तो एमपी थर्ड स्टेज में क्या कर रहा है, नेगेटिव में चले गए। ठीक है, यहाँ से नीचे जो हो गया नेगेटिव, ओके नेगेटिव। अगर एपी का पूछा जाए तो एपी भी फॉल कर रहा है एवरेज प्रोडक्ट। ठीक है, टोटल प्रोडक्ट और मार्जिनल प्रोडक्ट का पूछा गया था, टोटल प्रोडक्ट फॉल कर रहा है और मार्जिनल प्रोडक्ट नेगेटिव में है। Okay, I hope you got this question, इसकी अब समझ आ गई होगी। क्वेश्चन नंबर फोर का जल्दी से आंसर करिए, which of the following is not the source of revenue of central government. इनमें से कौन से टैक्स हैं जो सेंट्रल गवर्नमेंट इम्पोज नहीं करती, जल्दी से बताएँ। इनकम, कॉर्पोरेट, एक्साइज ड्यूटी तो करती है, एग्रीकल्चर इनकम टैक्स जो है ये स्टेट गवर्नमेंट का है, तो ये निकाल दो, this is right answer. Okay, इसके लिए आपको ये देखना पड़ेगा सेंट्रल गवर्नमेंट कौन कौन से टैक्सेस इम्पोज करती है, custom duty, central excise duty, income tax and service tax. Okay, तो ये आपने याद रखना है। इसके बाद स्टेट गवर्नमेंट कौन कौन से टैक्स इम्पोज करती है, agriculture income, state excise duty, professional tax, land revenue and stamp duty. Stamp duty important है, स्टैम्प ड्यूटी स्टेट गवर्नमेंट, तो ये आपने याद रखना है। ओके, क्वेश्चन नंबर फाइव का जल्दी से आंसर करें। Rise, the rise of income in developing country would lead to demand curve. ठीक है, अगर इनकम में राइज आता है तो डिमांड कर्व पे क्या इफेक्ट पड़ेगा, जल्दी से बताएँ। डिमांड कर्व पे क्या इफेक्ट करेगा पड़ेगा, जल्दी से आंसर करें। तो आपको बता दूँ डिमांड कर्व शिफ्ट होगी किस तरफ, राइट लेफ्ट अप किधर, तो ये होगी शिफ्ट राइट। ठीक है, इनकम में अगर राइज आता है तो डिमांड कर्व राइट की तरफ शिफ्ट होगी। नॉर्मल गुड्स में आपको ये समझा दूँ थोड़ा सा, डिमांड कर्व का ये ग्राफ है तो यहाँ से शिफ्ट होगी राइट की तरफ शिफ्ट होगी। ओके, कब, जब इनकम में इंक्रीज आएगा। अगर इनकम डिक्रीज होती है तो लेफ्ट में शिफ्ट होगी, डिमांड कर्व शिफ्ट होगा। ओके, लेकिन ये किस केस में, नॉर्मल गुड्स के केस में, नॉर्मल गुड, एक्सेप्शन नहीं लेनी यहाँ पर, अगर एक्सेप्शन है तो इसके उल्टा सोचना है आपने। ओके, तो in normal good the demand increases as the income grows, income बढ़ती है तो डिमांड भी बढ़ेगी, नेचुरल सी बात है। In that is an increase in income shift the demand curve right, okay. Decrease हो गया अगर इनकम तो लेफ्ट, ओके। नॉर्मल गुड के केस में, एक्सेप्शन के केस में इसको अपोजिट सोचना है, अपोजिट, ओके। तो ये भी आप थोड़ा सा देख लें कि इन्फीरियर गुड, ये एक्सेप्शन आ गई, इन्फीरियर गुड है। इन्फीरियर गुड के केस में यहाँ पर डिमांड कर्व, डिमांड डिक्रीज होगी। By contrast in case of inferior good demand decrease as the income grows, ठीक है। इनकम बढ़ गई तो डिमांड इंफीरियर गुड की कम होगी ना भाई, क्योंकि सुपीरियर गुड खरीदेंगे लोग, तो इसलिए इसका, इसका इस तरह से आपने सोच के रखना है। तो कि अगर डिक्रीज होगी डिमांड तो कर्व जो है लेफ्ट की तरफ शिफ्ट करेगा, ओके। तो ये आपने याद रखना है। क्वेश्चन नंबर सिक्स का जल्दी से आंसर करें। In short run following factors are included in the process of production. तो प्रोडक्शन फंक्शन आपने पढ़ा होगा, शॉर्ट रन के केस में कौन से फैक्टर्स इंक्लूड होते हैं, तो आपको बता दूं, जल्दी से आंसर करें। तो right answer is both A and B. Fix factor और वेरिएबल फैक्टर दोनों के दोनों शॉर्ट रन में फैक्टर्स होते, इंक्लूड होते हैं। तो आपको मैं थोड़ा सा इसके बारे में बता दूं, वेरिएबल फैक्टर्स दो तरह के यहाँ पर होते हैं प्रोडक्शन फंक्शंस के, तो वेरिएबल फैक्टर और fix factor. Variable factor exist करता है दोनों केस में, शॉर्ट रन में और लॉन्ग रन में। Example variable factor include the daily wage आ गया, daily wage labour, raw material etcetera. तो ये आपको पता है शॉर्ट रन में और लॉन्ग रन दोनों केस में यूज़ होगा, okay. On the other hand those factor that can not be varied change, जो चेंज नहीं होते as the output changes, output change होगी लेकिन फैक्टर चेंज नहीं होगी, इज कॉल्ड फिक्स फैक्टर। आपको नहीं समझा रहा है तो थोड़ा सा मैं आपको बता दूं, यहाँ पर सपोज एक फैक्ट्री है, फैक्ट्री में अगर आप काम जो बना रहे हो चीज़ें उसको, उसका जो आउटपुट इंक्रीज़ करोगे, बढ़ाओगे, तो आपको जो इनपुट है, इनपुट की दो तरह की होती हैं, एक वेरिएबल और फिक्स। तो इनपुट में चेंज आएगा कि नहीं आएगा, जल्दी से बताएं। यस, इनपुट में चेंज आएगा, लेबर बढ़ेगी, ठीक है, रॉ मटेरियल बढ़ेगा, चेंज आएगा ना, तो इसको वेरिएबल फैक्टर कहते हैं। अगर चेंज ना आए, फिक्स हो, तो उसको, उसको फिक्स्ड कहते हैं, फिक्स्ड फैक्टर, जिसमें चेंज ना आए, ओके। तो ठीक है, दोनों जो है शॉर्ट टर्म में दोनों चेंज ना वाले भी होते हैं और चेंज वाले। फिक्स जो है, फिक्स सिर्फ शॉर्ट टर्म के लिए हो सकता है, लेकिन लॉन्ग टर्म तक फिक्स हम नहीं कर सकते भाई, कोई चेंज नहीं, नहीं दस ही बंदे काम करेंगे पूरी ज़िंदगी फैक्ट्री में, ऐसा नहीं हो सकता है। लॉन्ग टर्म में हम चेंज लाएंगे उसमें, अपने डेली वेजर लेबर में या रॉ मटेरियल में। शॉर्ट टर्म में फिक्स कर सकते हैं, <clears throat> वेरिएबल भी रहेगा, फिक्स भी रहेगा शॉर्ट टर्म में, लेकिन लॉन्ग टर्म में तो अब ज़्यादा मैं नहीं बोलूँगा, ये आप याद रख लो। शॉर्ट रन में बहुत फिक्स और वेरिएबल फैक्टर्स होंगे, लॉन्ग रन में सिर्फ <clears throat> वेरिएबल फैक्टर होगा। ओके, क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर करें। अब बहुत सिंपल आ रहा हूँ, नेक्स्ट तीनों क्वेश्चन आसान होंगे। The RBI was established on the recommendation of which committee? बहुत सिंपल, जल्दी से आंसर करें। Hilton Young commission. Question number eight का बहुत सिंपल क्वेश्चन है, आंसर है which institute regulate the financial sector in India, that is RBI.
<clears throat> अब ये थोड़ा सा है, आपको बता देता हूँ मैं इसके बारे में। तो जीडीपी फैक्टर कास्ट का आंसर क्या है? GDP factor cost, gross domestic product at factor cost. Factor cost अब माइंड में क्या रखना, फैक्ट्री में, फैक्ट्री में बात चल रही है, अभी प्रोडक्ट फैक्ट्री में है, ठीक है। मार्केट में जब आ जाएगा उसमें अलग आपने सोचना है। तो मार्केट में जब आता है तो क्या होता है उस पर, जब सपोज मार्केट में कोई चीज़ आती है तो उस पर क्या होता है, एक तो इसमें इनडायरेक्ट टैक्स लगता है और दूसरा क्या होता है सब्सिडी देनी पड़ती है। प्लस माइनस करते हैं हम इनडायरेक्ट टैक्स को और प्लस करते हैं सब्सिडीज़ को, सब्सिडी, ओके। इनडायरेक्ट टैक्स देखो, इनडायरेक्ट टैक्स में सब्सिडी डाल दो तो ये हमारा बन जाता है क्या, नेट इनडायरेक्ट टैक्स। तो इसका आंसर क्या रहेगा, जीडीपी मार्केट पे, मार्केट अगर मार्केट पर इसकी बात करें तो मार्केट में आपकी फैक्ट्री की कास्ट कितनी होगी, वो मार्केट की कास्ट से हम अगर नेट इनडायरेक्ट टैक्स को निकाल लें, सिंपल सपोज फैक्ट्री में चीज़ है तो नॉर्मली इसकी पचास रुपये है चीज़ का प्राइस, सपोज मार्केट में अब आती है जीडीपी मार्केट में, तो मार्केट में वो उसमें इनडायरेक्ट टैक्स लगेगा और सब्सिडी छोड़नी पड़ेगी। सपोज दस रुपये टैक्स लगा, पाँच रुपये सब्सिडी छोड़ दी, तो ये चीज़ें आप निकाल दो अगर तो वापस से वही बन जाता है GDP is equal to factor cost, factor cost जितना था उतना ही बन जाएगा। समझ रहे हो आप बात को? ओके, तो क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर करें जल्दी से। Who was the finance minister of India when the economic reform took place under the new economic policy nineteen ninety one? तो इकोनॉमिक रिफॉर्म कब आया था, कौन फाइनेंस मिनिस्टर था, जल्दी से बताएं। उन्नीस सौ इक्यानवे में कौन था फाइनेंस मिनिस्टर, प्राइम मिनिस्टर कौन था, नरसिम्हा राव, और फाइनेंस मिनिस्टर कौन था, जल्दी से बताएं, doctor Manmohan Singh ji. Okay, so these are the ten important questions from the economic portion. अगर आपको वीडियो पसंद आई है, आपके लिए बहुत मेहनत की है बनाने के लिए, तो आप चैनल को, चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करें। Okay, subscribe the channel please. Thank you for watching.